hello friends, आपका government job requirement YouTube channel पर आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे vanrakshakbharti2022 परीक्षा तिथि, यानी कि जो 12 नवंबर का पेपर रद्द हुआ था सेकंड शिफ्ट का, उसकी री एग्ज़ाम डेट नोटिस जारी कर दिया गया सरकार ने। यानी पहले डेट तो रखी थी लेकिन उसके लिए री नोटिस जारी कर दिया गया है। और आपका एडमिट कार्ड, यानी एडमिट कार्ड तो जारी कर दिया गया, लेकिन आपका कौन सी सिटी में एग्ज़ाम होगा और अंतिम समय में कैसे आपकी पढ़ाई की रणनीति बनाए कि आप इस safe score अच्छी तरीके से बना सके, इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं पूरी जानकारी प्रोवाइड करूंगा। और वीडियो को पूरा वॉच करना। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलते रहे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या एग्जाम तिथि रखी गई है और इसमें क्या-क्या आपको करना होगा। चलिए फ्रेंड्स नोटिस, चलिए फ्रेंड्स ये रहा हमारा नोटिस। ये नोटिस 2 दिसंबर को पब्लिश हुआ था, यानी 2 दिसंबर को कर्मचारी चयन बोर्ड ने ये जारी किया था न्यू नोटिस। इसमें बताया गया था कि, कि यानी कि वनरक्षक सीधी भर्ती परीक्षा 2020 की दिनांक 12 नवंबर 2022 के द्वितीय चरण की परीक्षा निरस्त के फलस्वरूप अब इसकी परीक्षा तिथि नई आयोजित की गई, जिसकी एग्जाम 11 दिसंबर 2022 को है। और ये वनरक्षक सीधी भर्ती परीक्षा 2020 की न्यू तिथि कौन सी रखी गई है, ये दो शिफ्टों में यानी दो चरणों में आपकी एग्जाम होगी। रविवार और रविवार के दिन ही दो शिफ्टों में होगी, फर्स्ट और सेकंड। सबसे पहले 11 दिसंबर 2022 को फर्स्ट शिफ्ट होगी, जिसका टाइम रखा गया है यानी कि 10 बजे से 12 बजे तक, यानी 2 घंटे मॉर्निंग शिफ्ट। और बाद में सेकंड शिफ्ट रहेगी 11 दिसंबर 2022 को, यानी कि उसी दिन द्वितीय चरण में उसका टाइम रखा गया है 3 बजे से 5 बजे तक। और इसमें क्या-क्या आपको चीज़ें फॉलो करनी होगी, सबसे पहले आपको बता दूं कि ये एडमिट कार्ड कहाँ से डाउनलोड करना है। प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट यानी कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड राजस्थान गवर्नमेंट इन से यहाँ से शीघ्र डाउनलोड कर सकते हैं। और, और इसमें आगे बात करें तो आपको एग्जाम केंद्र में 1.5 घंटे यानी 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा, यानी 100 क्वेश्चन होंगे। 1.5 घंटे पहले उपस्थित होना है, यानी टाइम तो 2 घंटे का रहेगा लेकिन 1.5 घंटे पहले उपस्थित होना है। और 1 घंटे पूर्व यानी कि परीक्षा केंद्र को बंद कर दिया जाएगा, यानी आप एग्जाम से यानी 10 बजे से आपका एग्जाम स्टार्ट है और आप 9 बजे के बाद में एग्जाम एंट्री लेते हैं, यानी स्कूल में एंट्री लेते हैं जहां आपका सेंटर है, तो आपको वहां सेंटर में एंट्री नहीं दिया जाएगा। और इस वीडियो के माध्यम से आपको, आपको एक कलर फोटो लेके जानी है, जिसका नॉर्मल साइज है 2.5 सीएम से 2.5 सेंटीमीटर होना चाहिए। नवीनतम रंगीन फोटो लेकर जाइए। और एक आईडी होना चाहिए जो फोटो युक्त होना चाहिए, आईडी जिसमें आधार कार्ड, पहचान पत्र कोई भी हो, या पेन, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, या 10वीं की मार्कशीट हो, आप कोई सी भी ले जा ले जा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, और आपको इसमें आगे की रणनीति के बारे में बताऊं कि आप किस तरीके से इस चार पाँच दिन के अंदर आप कैसी तैयारी करके, किस तरीके से आपकी अच्छी तैयारी करके अपने मार्क्स इंक्रीज कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, आपको इसकी पूरी जानकारी बताऊंगा कि आज से अब एग्ज़ाम के सिर्फ ओनली फॉर मात्र छः दिन बचे हैं। छः दिन में आप किस प्रकार अपने अच्छी तरीके से स्कोर बना सकें और सेफ स्कोर क्या रहेगा और क्या करना चाहिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बताता हूँ बताता हूँ वीडियो में बने रहना आप। फ्रेंड्स, आप रोज़ एक मॉक टेस्ट यानी छः दिन में छः मॉक टेस्ट ज़रूर लगाए, यानी कि छः दिन में छः मॉक टेस्ट ज़रूर लगाए, यानी कि टाइम का कोई इश्यू नहीं है। टाइम तो आपके पास सौ क्वेश्चन होंगे और दो घंटे का टाइम मिलेगा, यानी टाइम तो बहुत ही अच्छा दे रखा है, टाइम का कोई इश्यू नहीं है, आप कर पाओगे। यानी कि आप छः दिन में छः मॉक टेस्ट जरूर लगाए। और पिछले जो पेपर एग्जाम ने पेपर करवाए, चार पेपर वनरक्षक के, यानी कि बारह और तेरह नवंबर को, उस पेपर को एक बार आप ज़रूर देख कर जाए। बारह और तेरह नवंबर को चारों पेपर को एक बार यूट्यूब से या आपके पास है तो उसका पूरी तरीके से एनालिसिस करके जाए और कहाँ से क्वेश्चन पुटअप हो रहे हैं उस टॉपिक को एक बार अच्छी तरीके से उसका एनालिसिस करें। और राजस्थान का करंट अफेयर दस नंबर का आ रहा है, राजस्थान करंट अफेयर को ज़रूर एक बार आप कोई सी गाइड से फॉलो कर सकते हैं, उससे एक बार राजस्थान का करंट अफेयर ज़रूर दस नंबर का आ रहा है वो ज़रूर देख कर जाए। और मैथ में आपको मैं नहीं ये कहूँगा कि आप मैथ सोल्व करो, क्योंकि मैथ के लिए अब टाइम नहीं रहा है। आपने सरकार को, सरकार ने आपको एक महीने का टाइम दे रखा था, इसमें अब कुछ ही नहीं होने वाला। आप सिर्फ एक तो करंट अफेयर और थोड़ा साइंस को, बेसिक साइंस को देख लो थोड़ा, और राजस्थान कल्चर और ज्योग्राफी और हिस्ट्री, इनको मोस्ट टॉपिक है जो पिछले एग्जाम में पूछे गए उस टॉपिक को फॉलो करो एक बार और आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। और मेरे कहने पर आप एक बार करंट अफेयर की कोई सी गाइड से आप उसमें से एक बार रिवीजन कर सकते हैं। और दूसरी बात मैं बताऊं कि इसके लिए आपके लिए सेफ स्कोर क्या रहने वाला है। सेफ स्कोर की बात करें तो आप और ओवरऑल कैटेगरी में देखा जाए तो यानी कि पैंसठ पैंसठ से लेकर जिसके सत्तर मार्क्स बन रहे, इस इतने मार्क्स तो होना ज़रूरी है। यानी कि आप अब एग्ज़ाम दे रहे हो एक महीने बाद, यानी कि आप एक महीने बाद एग्ज़ाम दे रहे हो तो आपके कम से कम पैंसठ से सत्तर मार्क्स के बीच में तो आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए। और जाहिर सी बात है इसमें नॉर्मलाइजेशन होगा, एक बटा तीन माइनस मार्किंग है, वैसे कंपटीशन कम रहने वाला है। और अटेंडेंस की बात करें तो इसमें अटेंडेंस रहने वाली है, कम से कम पैंसठ परसेंट अटेंडेंस रहने वाली है, ज़्यादा भी हो सकती है, लेकिन आप एक्यूरेसी अच्छी करोगे तो आपसे पाँच से सात नंबर नॉर्मलाइजेशन में बढ़ सकते हैं आपके। और आपको सरकार ने वैसे टाइम तो खूब दे दिया गया है, एक महीने का टाइम दे दिया गया है। और मैंने जो इस वीडियो में बताया उस रणनीति को आप फॉलो करोगे तो आप ज़रूर सेफ स्कोर अटेम्प्ट कर पाओगे। चलिए फ्रेंड्स, और आप कम से कम गलत करने की कोशिश करना कि आपका एक्यूरेसी अच्छा हो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलते रहे। चलिए फ्रेंड्स, धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।